असलाम लेकुम प्रेप क्लास, hope you are all fine ओके, आज का हमारा क्वेस्टेन है write the missing numbers अपने missing numbers को कैसे complete करना है, ठीक है यह आज हम सिखेंगे, सबसे पहले तो हम उपर 1 से लेकर 9 तक काउंटिंग कर ले, write कर लेते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 अब 1 से लेकर 9 तक आपको missing numbers दिये हुए है ठीक है, तो सबसे पहले देखें, dash है 2 से पहले dash है, तो सबसे पहले आप यहाँ ओपर देखेंगे 2 से पहले क्या आता है, what comes before 2 1, तो हम नहीं here write किया, 1 1, 2, what comes after 2, 3 3, next dash में हमने क्या write करना है 3, what comes after 3, 4, हम फिर उपर देखेंगे कि 4 की बाद क्या आता है, what comes after 4, 5 5, okay, हमने यहां 5 write कर देना है, what comes after 5, 6, 6 यह write हुआ है, ठीके, next dash में आप 6 की बाद क्या आता है, आप write करेंगे, what comes after 6, 7, 7, good, what comes after 7, 8, next dash में आप क्या write करेंगे, what comes after 8, 9, 9 write कर दिया आप, okay, देखें बाद हो, आपने 1st line को, with the help of this caterpillar counting, आपने इसको complete कर लिया, आप यहां से पढ़के देखेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9, यह आपका sequence है complete हो गया, good, next line को भी आपने ऐसे ही करना है, 1, what comes after 1, 2, 2 write किजिये, 3, what comes after 3, 4, 4 write किजिये, what comes after 4, 5 write हुआ है, next missing है, missing में आप उपर देखेंगे, K, what comes after 5, 6, 6 write कर दे, 7, what comes after 7, 8, and 9, यहां write है, देखें बचो, इस caterpillar के help से आप यह सारी lines को complete करेंगे, इस तरह आप और घर में इसके बार बार प्रेक्टिस भी करेंगे, इस तरह आपको missing numbers की अच्छी तरह प्रेक्टिस हो जाएगे, और समझ भी आ जाएगे, थांक य।